Hello everyone, easy physics by nk channel पर आप सब बच्चों का एक बार फिर स्वागत है। कक्षा बारह राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड के जो सिलेबस है उसमें फिजिक्स में एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक प्रत्यावर्ती धारा दिया हुआ है। उस प्रत्यावर्ती धारा परिपथ का एक और महत्वपूर्ण सब टॉपिक जिसे अपन कह सकते हैं RC परिपथ है। RC परिपथ को अगर अपन समझने का प्रयास करें तो यहाँ पे आपको एक बहुत छोटा सा सर्किट डायग्राम नज़र आ रहा है जिसमें एक प्रत्यावर्ती वोल्टता स्रोत लगा हुआ है। उसके श्रेणी क्रम में दो ऑब्जेक्ट लगे हैं। पहला आपका एक प्रतिरोध है जिसकी वैल्यू आर है और एक कैपेसिटर है जिसकी धारिता सी है। दोनों को श्रेणी क्रम में जोड़ करके इस परिपथ को अपन कंप्लीट करते हैं और इसे अपन RC परिपथ कहते हैं। ये जो वोल्टता स्रोत है इसकी इक्वेशन अपने पास पहले से पता है। कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो एग्जाम में अपने को चार नंबर के प्रश्न के साथ में या दो नंबर के प्रश्न के साथ में इस टॉपिक में से पूछी जाती हैं। सबसे पहले वोल्टता स्रोत आपको दे रखा है। इस परिपथ में बहने वाली प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण क्या होगा। नंबर एक, वो जो प्रत्यावर्ती धारा होगी उसका शिखर मान कितना होगा। नंबर दो, वोल्टता तथा धारा के बीच में कालांतर कितना होगा। धारा है वो वोल्टता से पीछे होगी या आगे होगी, तो उस कालांतर की वैल्यू फाइंड आउट करना ये अपना नंबर तीन पॉइंट है। उसके बाद में जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक प्रतिरोध लगा है और एक कैपेसिटर लगा है, तो कैपेसिटर की वजह से परिपथ में जो बाधा उत्पन्न होती है, जो अवरोध उत्पन्न होता है, जिसे अपन धारितीय प्रतिघात एक्स सी कहते हैं, लेकिन साथ में प्रतिरोध लगा होने के कारण इसे अपन प्रतिबाधा नाम देते हैं, तो उस प्रतिबाधा की वैल्यू भी अपने को फाइंड आउट करनी है। और इस सर्किट के लिए वोल्टता और धारा के लिए जो फेजर आरेख है वो अपने को बनाना है। इन सभी टॉपिक्स को कवर करते हुए आज का अपन टॉपिक कंप्लीट करेंगे। बोर्ड परीक्षा में चार नंबर का ये पूरा प्रश्न है वो पूछा जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले अपने को इसके अंदर एक परिपथ चित्र बनाना होगा। ये परिपथ चित्र आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो इस परिपथ चित्र के बारे में दो लाइनें लिख करके अपने को टॉपिक की स्टार्ट करने चाहिए। तो यहाँ पर अपन ने लिखा है कि प्रत्यावर्ती वोल्टता स्रोत, उसका इक्वेशन है V बराबर V naught sine omega T। सारे टॉपिक्स में अपन ने शुरुआत यहीं से करी है। उसके साथ में श्रेणी क्रम में एक प्रतिरोध R लगा हुआ है और संधारित्र है जिसकी धारिता C है, वो भी श्रेणी क्रम में इसके साथ जुड़ा हुआ है।
ठीक है, अब अपन मान लेते हैं कि परिपथ में जो प्रवाहित होने वाली प्रत्यावर्ती धारा है उसका जो समीकरण है उसको अपन मान लेते हैं I बराबर I naught sine omega t plus minus phi. I naught है वो इसका शिखर मान है, कालांतर होगा वो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, यानी धारा है वो आगे होगी या पीछे होगी, अभी अपन क्लियर नहीं कह सकते हैं, इसलिए यहाँ पे अपन ने प्लस माइनस लगाया है और ये कालांतर अपन यहाँ पे शो कर रहे हैं। अब अपन सबसे पहले बात करेंगे इस प्रतिरोध की। प्रतिरोध के बारे में एक बहुत छोटा सा डायग्राम अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करूँ तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि सर प्रतिरोध जो होता है उस प्रतिरोध के लिए जो वोल्टेज होता है उसको अपन वी आर कह देते हैं और करंट जो होता है जिसे अपन आई आर कह देते हैं। अब आई के साथ में आर लगाने की आवश्यकता नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आप जानते हैं कि ये दोनों श्रेणी क्रम में है, तो जो करंट यहाँ से अंदर एंटर करेगा वो दोनों में से एक साथ प्रवाहित होकर के निकलेगा, इसलिए आई के साथ में आर लगाने की आवश्यकता नहीं है। दोनों के लिए वोल्टेज अलग-अलग होगा, क्योंकि दोनों के लिए जो वोल्टेज है, एक में वोल्टेज है वो धारा के समान कला में होता है और इसमें कैपेसिटर में जो वोल्टेज होता है वो धारा से पीछे रहता है, लेकिन दोनों में धारा जो है वो समान कला में प्रवाहित होगी, इसलिए आई के साथ में आर लगाने की आवश्यकता नहीं है। इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। ठीक है, अब अपन जानते हैं कि कैपेसिटर की यदि अपन बात करें तो सर कैपेसिटर के अंदर जो प्रत्यावर्ती धारा होती है वो वोल्टता से पाई बाई टू कला आगे होती है, केवल कैपेसिटर की बात करें। और धारा का आपने इक्वेशन यहाँ पे जो डायग्राम है वो यहाँ पे प्रदर्शित कर लिया है, तो जब धारा आगे है तो आप ये कह सकते हैं कि कैपेसिटर के लिए वोल्टेज जो होगा वो धारा से पीछे होगा। तो कैपेसिटर का जो वोल्टेज है उसको आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं और यहाँ पे आप लिख सकते हैं वी सी। क्लियर है बेटा? अब यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से पता चल रहा है कि वोल्टेज है वो पाई बाई टू कला पीछे है, या फिर आप कह सकते हैं कि धारा है वो पाई बाई टू कला वोल्टेज से आगे है। लेकिन अब ये जो वोल्टेज है, रेजिस्टेंस का वोल्टेज है, वो ये कहेगा कि भाई धारा है वो मेरे साथ कला में रहनी चाहिए, और कैपेसिटर है वो ये कहता है कि मैं तो धारा से वोल्टेज को पीछे रखूँगा। तो इन दोनों का जब प्रभाव लगेगा तो परिणामी जो वोल्टेज है वो अपने को किस तरीके से प्राप्त होता है उसकी अपन चर्चा करने वाले हैं। तो इन दोनों की जो कहानी है वो यहाँ पे लिखने की आवश्यकता नहीं है, और यदि आपको याद है आप नोट डाल करके शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहें तो लिख भी सकते हैं। अपन यहाँ पे लिखेंगे कि प्रतिरोध के लिए, यहाँ पे लिखेंगे कि जो प्रतिरोध है, प्रतिरोध के लिए वोल्टेज प्रतिरोध के लिए वी आर व आई किसमें होते हैं? समान कला में होते हैं, समान कला में होते हैं। ठीक है, इसके आगे अपन लिख सकते हैं कि धारिता के लिए या संधारित्र के लिए, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि संधारित्र के लिए जो वोल्टेज है, जिसको मैं वी सी कह दूंगा, वोल्टेज है वो धारा से, धारा आई से क्या होता है, वोल्टेज क्या होता है, पाई बाई टू कला पीछे रहता है, पीछे रहता है या होता है लिख सकते हैं, पीछे रहता है। इतना क्लियर हो गया बेटा। अब अपन अपना अगला टॉपिक लगाएंगे। इससे पहले आप वीडियो की स्क्रीन को पॉज करें और जो अपने नोट्स हैं उनको अच्छे तरीके से लिख लें। अब मैं इसी टॉपिक का एक बहुत छोटा सा टॉपिक लगाऊंगा कि प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान कितना है और उस परिपथ के लिए जो प्रतिबाधा है वो कितनी है। इससे पहले आप लोगों ने एल आर परिपथ पढ़ा है, तो आप उस एल आर परिपथ का वीडियो अच्छे से समझ लें, उसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोनों के दोनों टॉपिक बिल्कुल सेम फॉर्मेट में चलेंगे, एक में वोल्टेज आगे रहता है, दूसरे में वोल्टेज है वो पीछे रहता है। मात्र पाँच प्रतिशत का दोनों में डिफरेंस है। यदि आप दोनों टॉपिक्स को एक ही दिन में एक साथ पढ़ेंगे तो आपको बहुत बेहतर तरीके से समझ में आएगा। आप स्क्रीन को पॉज करके नोट्स लिख लें, मैं आगे चलता हूँ। तो अगला जो टॉपिक है वो है प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान और परिपथ की प्रतिबाधा, इन दोनों की वैल्यू फाइंड आउट करना। तो पिछले टॉपिक में आपने इस टॉपिक को अच्छे तरीके से समझा है, उसी टॉपिक की भांति अपन यहाँ पर भी एक डायग्राम बनाएंगे। यानी जो वोल्टेज है, हालांकि वोल्टेज एक अदिश राशि है, लेकिन यहाँ पर उस वोल्टेज का जो रिजल्ट है वो एक सदिश रूप में अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो इसके लिए अपने को वापस वही डायग्राम बनाना होगा। डायग्राम में थोड़ा सा डिफरेंस ये होगा, देखिए आप दोनों को अच्छे से पढ़ लीजिए कि ये मेरे पास एक्स एक्स की लाइन है और इस एक्स एक्स की लाइन पे यहाँ पे मैं लेता हूँ वोल्टेज, किसका, अधिकतम मान, किसका, प्रतिरोध का अधिकतम मान। यहाँ पे लेता हूँ मैं धारा का शिखर मान। और आप जानते हैं कि प्रतिरोध के लिए वोल्टेज और धारा दोनों समान कला में होती हैं, इसलिए अपन ने इन दोनों को समान कला में यहाँ पे प्रदर्शित कर दिया। अब धारिता के लिए क्या होता है, कैपेसिटर के लिए क्या होता है, जब करंट दोनों में सेम है तो करंट तो फिक्स रहेगा, तो करंट को तो आपने प्रदर्शित कर दिया। अब अपने को वोल्टेज को प्रदर्शित करना है, तो वोल्टेज है वो धारा से पाई बाई टू कला पीछे होता है, तो उसको अपन नीचे की तरफ प्रदर्शित करेंगे कुछ इस तरीके से। ये आपके पास वोल्टेज आ जाएगा, ये वोल्टेज का शिखर मान, किसका वोल्टेज, धारिता का या कैपेसिटर का। आप इसको वेक्टर फॉर्मेट में लिख सकते हैं, इसके ऊपर आप वेक्टर लगा करके निरूपित कर सकते हैं केवल समझने के लिए, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि वोल्टेज है वो एक सदिश राशि बन जाएगी।
अब इन दोनों का रिजल्ट निकालो तो परिणामी जो वोल्टेज आएगा कैपेसिटर का और प्रतिरोध का, वो परिणामी वोल्टेज इन दोनों के बीच में आएगा। तो इन दोनों के बीच में आएगा तो इनका जो एरो हेड है, इनका जो शीर्ष है, वहाँ से आप लंब खींच दीजिए और ऐसे लंब खींच दीजिए जो दोनों लंब एक दूसरे को प्रतिच्छेद करते हों, काटते हों। तो इन दोनों के कटान बिंदु का जो पॉइंट आएगा वहाँ पर आप लोगों के पास इस परिपथ का जो परिणामी वोल्टेज आएगा उसका संकेत आ जाएगा, ये वैल्यू आ जाएगी। और इस वोल्टेज को आप क्या कह सकते हैं, VO कह सकते हैं। VO का मतलब हो गया इस परिपथ के अंदर जो आप लोगों ने वोल्टेज का इक्वेशन V बराबर V naught sine omega t लगाया था उसका रिजल्ट हो गया। वोल्टेज आपके पास यहाँ आया है तो धारा किस तरफ है, धारा इस वोल्टेज से आगे है। कितना आगे है, इस एंगल को अपन फाई कह देते हैं। तो ये आप लोगों के पास कालांतर आ जाएगा, ये आप लोगों के पास वोल्टेज का शिखर मान है। अपने को निकालना क्या है, धारा का शिखर मान निकालना है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए आप दो तीन संकेतिक सांकेतिक चिन्ह लिखिए। इसको ओ पॉइंट कह दिया, इसको आप ए पॉइंट कह दीजिए, ये वाला जो पॉइंट है इसको आप सी पॉइंट कह दीजिए, और ये जो पीक वैल्यू है इसका शीर्ष मान है इसको अपन पी कह दीजिए। तो आपके पास एक ट्राइंगल बन गया ओ ए पी, ठीक है। तो इस समकोण त्रिभुज ओ ए पी को यदि अपन निरूपित करें तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ ट्राइंगल ओ ए पी से। क्या कहता है बेटा, ट्राइंगल क्या कहता है, आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा है कि यह आपके पास एक आधार है और इस वी ओ सी को आपने यहाँ पे प्रदर्शित किया है। तो इसकी जो वैल्यू है वो वी ओ सी का जो एरो हेड है वो नीचे की तरफ है, तो ये वी ओ सी का ही रिजल्ट है और इसका जो एरो हेड है वो आपका इस तरफ लगेगा। तो एक समकोण त्रिभुज या किसी भी त्रिभुज की दो भुजाओं को दो सदिश राशियों के द्वारा निरूपित करें तो जो उसका तीसरी भुजा है, कक्षा ग्यारह में आप लोगों ने सदिश संयोजन का त्रिभुज नियम पढ़ा होगा ना, तो उसी के अकॉर्डिंग आपके पास ये जो वी ओ है वो इसका परिणामी वैल्यू को प्रदर्शित करेगा। तो डायरेक्ट मैं इसको ओ ए ए पी वेक्टर बराबर ओ पी वेक्टर लिख सकता हूँ। तो एक क्षण के लिए अपन लिख लेते हैं थोड़ा सा, जो ओ पी वेक्टर है वो आपके पास किसके बराबर आएगा सर, ओ ए वेक्टर के और प्लस ए पी वेक्टर के रिजल्ट के बराबर आएगा। तो ओ पी वेक्टर ये है, इसको आपने किससे लिखा है, वी ओ से लिखा है, ठीक है। इसके बाद में इसका जो मान है वो ओ ए के बराबर, ओ ए क्या आ गया, वी ओ आर की वैल्यू आ गई। इसके बाद में ए पी वेक्टर क्या आ गया आपके पास, वी ओ सी आ गया, ये लगा दीजिए। तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, इसके ऊपर वेक्टर लगा देते हैं, ठीक है, क्योंकि वेक्टर के द्वारा अपन इनको प्रदर्शित कर रहे हैं। अपने को निकालना है इसका परिणामी मान। तो इस वी ओ वेक्टर का यदि आप परिणामी वैल्यू निकालना चाहें तो कैसे निकालेंगे बेटा, आप बहुत अच्छे से जानते हैं परिमाण निकालना। परिमाण निकालने के लिए आप इनका वर्ग करके रूट निकाल लीजिए।
तो इसका परिणाम कैसे निकालेंगे बेटा? परिणाम निकालने का मतलब आप बहुत अच्छे से जानते हैं। इन दोनों सदिश राशियों के बीच में ओ आर के और ओ सी के बीच में कितने डिग्री का एंगल है? यहाँ पे टोटल एंगल 90 डिग्री का है। सदिश संयोजन का परिमाण कैसे निकाला जाता है? आर स्क्वायर बराबर, कक्षा 11 वाला फॉर्मूला याद है क्या? आर स्क्वायर बराबर P square plus Q square plus two P Q cos theta. Theta का मतलब दोनों सदिशों के बीच का एंगल। यहाँ पे एंगल 90 डिग्री है तो कोस 90 की वैल्यू ज़ीरो, तो लास्ट वाला रिजल्ट तो यहाँ से रिमूव हो जाता है। तो आपके पास V की जो वैल्यू है, VO की जो वैल्यू है वो आ जाएगी आपके पास VOR का स्क्वायर प्लस VOC का स्क्वायर, और इधर से स्क्वायर जब अपन हटाएंगे तो इसके ऊपर रूट लग जाता है। पिछले वीडियो में भी अपन ने इस बात को बहुत अच्छे से समझ रखा है। VOR क्या है? वोल्टता, कहाँ पर? प्रतिरोध के सिरों पर। अच्छा, VOR प्रतिरोध के सिरों पर वोल्टता है तो उसको आप निरूपित कैसे करेंगे? ओम का नियम जानते हैं सर, तो यहाँ पे मैं लिख दूं कि जो VOR की वैल्यू है वो V बराबर, ओम का नियम क्या कहता है, IR। तो I की वैल्यू इसका शिखर मान, R की वैल्यू इसका प्रतिरोध। अगर इसका स्क्वायर करना है तो इसका भी अपन स्क्वायर कर देंगे। बात कर लेते हैं अपन VOC की, तो ये क्या है? ये भी वोल्टेज है। ये क्या कहता है? करंट इंटू प्रतिरोध। तो इसके करंट को क्या लिखेंगे? आई ओ, आई नोट कह देंगे। और कैपेसिटर के अंदर जो प्रतिरोध होता है जिसे अपन प्रतिघात कहते हैं, और उस प्रतिघात को अपन एक्स सी से प्रदर्शित करते हैं, धारितीय प्रतिघात, तो ये वैल्यू लगा देंगे। ये दोनों वैल्यू अपन यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे तो क्या हो जाएगा? अब थोड़ा सा भी अगर इसको इजी फॉर्म में करेंगे तो इसका मैं स्क्वायर कर लेता हूँ, वी ओ का स्क्वायर, इस तरफ से रूट हट जाएगा। वी ओ आर का स्क्वायर करूँगा तो सर आई नोट का स्क्वायर लग जाएगा, आर का स्क्वायर लग जाएगा, प्लस आई नोट का स्क्वायर लग जाएगा, एक्स सी का स्क्वायर लग जाएगा। आई नोट का स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, तो आई नोट का स्क्वायर जब आप कॉमन लेंगे तो आई नोट स्क्वायर ब्रैकेट में हो जाएगा आपके पास R square plus X C का स्क्वायर, और ये वी नोट का स्क्वायर चल रहा है। और आपको निकालना क्या है? आपको धारा का शिखर मान निकालना है, यानी आई नोट की वैल्यू निकालनी है। तो ये जो पूरा फंक्शन है वो दूसरी तरफ इसके डिवाइड में चला जाएगा, तो ये हो जाएगा आपके पास वी नोट, आप इसका रूट निकाल लें, स्क्वायर है स्क्वायर है, यहाँ पे स्क्वायर नहीं है तो इसके ऊपर रूट लग जाएगा, तो ये स्क्वायर ये स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आई की वैल्यू चाहिए ना मेरे को, तो आई नोट का जो स्क्वायर है उसको तो हटाना पड़ेगा। तो जब आप इसका स्क्वायर हटाओगे तो पूरी संख्या का रूट करोगे, तो ये स्क्वायर भी हट गया, ये भी हट गया, पर इसके ऊपर तो होल स्क्वायर नहीं है तो इसके ऊपर रूट लग जाएगा। तो वी नोट बटा में क्या लगेगा, रूट क्या लगेगा बेटा? R square plus X C square. अगर आपको याद हो तो जो एल आर परिपथ था, एल आर परिपथ, उस एल आर परिपथ में धारा का शिखर मान कितना आया था? याद करो सर, वही वोल्टेज आया था बटा में R square plus X L की जगह एक्स सी का स्क्वायर आया था। और आप बहुत अच्छे से जानते हैं आई बराबर क्या होता है, वी अपॉन आर होता है। तो ये तो वोल्टेज रख जाएगा और ये जो बटा में वैल्यू आ रही है इसको अपन प्रतिबाधा कह देंगे, जेड कह देंगे। और कुंडली वाली जो प्रतिबाधा आई थी उसको आपने क्या कहा था? आपने आर एल कहा था, तो इसको क्या कह देंगे? आर सी। प्रतिरोध की और कैपेसिटर की प्रतिबाधा है तो इसको अपन आर सी से प्रदर्शित कर देते हैं। जब आपने आर सी से प्रदर्शित कर दिया तो जहां इसका परिचय तो करवाओ बेटा, जहां तो जेड आर सी की जो वैल्यू है दैट इज इक्वल्स टू हो जाएगा R square plus X C का स्क्वायर, और ये किसका कार्य कर रहा है? प्रतिबाधा कहते हैं अपन इसे, प्रतिबाधा। ठीक है, ओके, समझ में आ गया बेटा। अब इस प्रश्न से जब कोई न्यूमेरिकल आएगा तो उस न्यूमेरिकल में आपसे धारा का शिखर मान पूछा जाएगा। तो धारा का जो शिखर मान है वो आप लोगों को इस इक्वेशन के द्वारा प्रदर्शित करना है। फिर आपसे इस परिपथ की प्रतिबाधा पूछी जाएगी, तो इस परिपथ की जो प्रतिबाधा Z है उसकी वैल्यू है वो आप लोग यहाँ से प्रदर्शित करेंगे। ये दोनों बातें आप लोगों को अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। इसको यदि अपन और ज़्यादा विस्तारित करें तो जेड आर सी की जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगी बेटा? सर आर स्क्वायर को तो आर स्क्वायर रहने दीजिए, ठीक है, प्लस एक्स सी की जगह आप क्या जानते हैं सर? हम जानते हैं कि एक्स सी है that is one upon omega C होता है, और एक्स एल क्या होता है सर? ओमेगा एल होता है। तो इसकी जगह अपन क्या कर देंगे? वन अपॉन ओमेगा सी का स्क्वायर कर देंगे। ये अपन ने सिंपल एक्स सी की जगह वैल्यू रख दी है। तो कई बार सवाल में जब आपसे प्रतिबाधा पूछेगा, आर सी परिपथ की प्रतिबाधा पूछेगा, तो आपको ये फॉर्मूला बहुत अच्छे से समझते हुए चलना है। और इस प्रतिबाधा का मात्रक क्या होता है बताने की जरूरत नहीं है, ओम होता है। ठीक है, तो ये आप लोगों के पास प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान आ गया। देखिए अपने को प्रत्यावर्ती धारा के समीकरण को भी पता करना है, और आपको पता है कि शिखर मान उसके लिए आवश्यक है क्योंकि I बराबर I naught sine omega t plus minus phi, तो आई नॉट की वैल्यू अपने को पता करनी है, तो ये वैल्यू है वो आपके पास आई नॉट आ जाएगी।
दोनों ही टॉपिक्स में कौन-कौन से, आर सी और आर एल परिपथ एक साथ पढ़ने हैं, तो इनमें जो संबंध है, इनमें जो अंतर है वो आपको क्लियर हो जाएगा। और दोनों टॉपिक्स में से एक टॉपिक है वो बोर्ड परीक्षा में निश्चित रूप से हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। तो ये आप लोगों के पास धारा का शिखर मान हो जाता है। आप वीडियो की स्क्रीन को पॉज करें और अपने जो नोट्स हैं उनको आप अच्छे तरीके से लिख लें। अब अपन आगे चलते हैं कलांतर की वैल्यू पे, और कलांतर जो है वो भी अपन यहाँ से ही फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, कलांतर का मतलब क्या होता है? ये जो आपके पास वी ओ आर की वैल्यू है, इस वी ओ आर की वैल्यू को आपने क्या लिखा है यहाँ पे ध्यान दे, आई नॉट आर लिखा है। ये जो वी ओ सी की वैल्यू है इसको आपने क्या लिखा है, आई नॉट एक्स सी लिखा है। और ये जो वी ओ है ये परिणामी वोल्टता है, तो इसके लिए जब आप प्रतिबाधा की बात करेंगे तो इसके लिए अपन जेड आर सी लिखेंगे। तो इन सब के अंदर अपने को एक संबंध निकालना है, यानी कलांतर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। चलिए आगे चलते हैं। चलिए कलांतर पे आ जाइए। कैसे निकालेंगे बेटा कलांतर? सर कलांतर निकालने के लिए कलांतर का मतलब है फाई, फाई की वैल्यू तो निकालनी है। और अभी आप लोगों ने जो डायग्राम देखा था उस डायग्राम में जो फाई है वो आपके पास टेन फाई के फॉर्मेट में आ जाएगा, स्पर्श ज्या के द्वारा आ जाएगा। तो इस टेन फाई को मैं क्या लिख सकता हूँ, इस टेन फाई को अपन लिख सकते हैं टेन फाई। आप डायग्राम देखें, आपने अभी जो नोट्स लिखे हैं उसमें उस डायग्राम को देखें। डायग्राम जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि फाई के सामने वाली भुजा जो ए पी है वो उसके लिए लंब का काम करेगा और फाई के साथ वाली भुजा जो ओ ए है वो आधार का काम करेगा। और टेन फाई की वैल्यू लाल बट्टा कक्का के फॉर्मूले से अपन जानते हैं लंब बटे आधार होती है। तो ए पी को अपन क्या लिखेंगे सर, वी ओ सी लिख दीजिए। ओ ए को क्या लिखेंगे सर, वी ओ आर लिख दीजिए। ठीक है बेटा, ओ सी का मतलब क्या है, ओ सी का मतलब है आई not x C. O R का मतलब क्या है, आई नॉट आर है। आई नॉट से आई नॉट कैंसिल आउट हो जाएगा, तो फाई के बराबर क्या बचेगा, टेन को आप दूसरी तरफ ले जाइए तो टेन के साथ इन्वर्स लग जाएगा और यहाँ पे आपके पास एक्स सी अपॉन are रह जाएगा। ठीक है, तो ये कलांतर की वैल्यू आ जाएगी। अच्छा, एल आर परिपथ में कलांतर क्या आया था, याद करो, दोनों ही टॉपिकों को एक साथ तैयार करना है। एल आर परिपथ में कलांतर क्या आया था सर, एल आर परिपथ में एक्स एल अपॉन आर आया था। ठीक है, और यहाँ पे एक्स सी अपॉन आर आया है, तो एक्स एल की वैल्यू रख सकते हैं और एक्स सी की वैल्यू भी यहाँ पे अपन रख सकते हैं। तो एक सेकंड के लिए मैं एक्स सी की वैल्यू लिख दूं तो फाई इज इक्वल्स टू मेरे पास आ जाएगा टेन का तो इनवर्स, और एक्स सी क्या होता है, वन अपॉन ओमेगा सी होता है, और बटा में इसके साथ आर भी चल रहा है।
ठीक है बेटा, ओके सर। आगे और चलूँ, चल लीजिए। टेन के साथ में तो इन्वर्स लगा दूँ, लगा दीजिए सर। इसके बाद में वन लगा दूँ। ओमेगा की जगह क्या लिख सकता हूँ सर? ओमेगा की जगह टू पाई एफ लिख सकते हैं। उसके बाद में सी भी रखा हुआ है, सी लगा दीजिए, और उसके बाद में आर भी लगा दीजिए। तो ये आपके पास वैल्यू हो जाएगी कलांतर की। तो ये सारी चीज़ें हैं वो आप लोगों को न्यूमेरिकल्स के अंदर मदद करने वाली हैं, न्यूमेरिकल्स के अंदर उपयोगी हैं। अब आपने अभी रिजल्ट में देखा है, वापस आप लोगों को मैं एक सेकंड के लिए उसी चित्र पे ले जाऊंगा। अभी आप लोगों ने जो डायग्राम बनाया था आप अपनी कॉपी में उसको मैच कर दी कर सकते हैं। वापस अपन यहीं पे आने वाले हैं, थोड़ा सा समझते हैं। देखिए ये जो डायग्राम है जो अभी आप लोगों ने बनाया था, इस डायग्राम को आप थोड़ा सा समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि वोल्टेज, प्रतिरोध का वोल्टेज और धारा समान कला में होनी चाहिए, जरूरी है। और धारा की कला आपने जब ले ली तो केवल कैपेसिटर का जो वोल्टेज है वो पीछे होगा, और ये जो वोल्टेज है वो ये कहता है कि भाई मैं तो वोल्टेज को और करंट को एक ही कला में रखूंगा, और कैपेसिटर कहता है कि मैं तो वोल्टेज है वो मेरा धारा से पाई बाई टू पीछे होगा। तो ये दोनों आपस में समझौता कर लेते हैं और इनका जो रिजल्ट है वो ये आ जाता है कि ना तो जीरो कलांतर लेंगे और ना पाई बाई टू कलांतर लेंगे। लेकिन इस चित्र से आपको समझ में आ रहा है कि परिणामी जो वोल्टता है वो इस करंट से पीछे रहती है, और यदि मैं ये कहूं कि करंट जो है वो इस परिणामी वोल्टता से फाई कलांतर आगे रहता है, तो कलांतर की यदि बात आती है, वोल्टेज का इक्वेशन अपन सब में लेकर के चलते हैं, V बराबर V naught sine omega t, तो करंट जो है वो यहाँ पे आगे हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि कैपेसिटर में तो वैसे भी करंट आगे रहता है, पाई बाई टू आगे रहता है, लेकिन ये प्रतिरोध उसको पाई बाई टू न करके थोड़ा सा कम कर देता है, तो कलांतर फाई आ जाएगा। तो आपको ये समझाना चाहता हूं मैं कि जो प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण अपन लिखेंगे I बराबर I naught sine omega t plus minus phi, तो फाई की वैल्यू तो आपने लगा ली, लेकिन वो जो प्लस माइनस लगाया था उसमें से अपन प्लस को सेलेक्ट करेंगे या माइनस को सेलेक्ट करेंगे। वोल्टेज की इक्वेशन आपने पहले लिख ली है, धारा की इक्वेशन आप लिख रहे हैं। इस चित्र को देख करके बताइए कि धारा है वो वोल्टेज से आगे है, और धारा जब आगे है तो कलांतर के साथ अपन प्लस फाई लिखेंगे। ठीक है बेटा, चलिए वापस मैं आप लोगों को कलांतर पे ले चलता हूं। तो अब यहां से अपन प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण लिखते हैं। प्रत्यावर्ती प्रत्यावर्ती धारा समीकरण, ठीक है। अब आप लोगों ने इसमें धारा का शिखर मान भी निकाल लिया, कालांतर भी निकाल लिया, तो इसकी वैल्यू अपन लिखते हैं I बराबर, एक second, I naught sine omega t और प्लस फाइव। और अब आप लिख लीजिए, आई नॉट की जगह क्या लिखोगे बेटा? आई नॉट की जगह सर अभी लिखा था अपन ने वी नॉट अपॉन जेड, और जेड को यदि मैं जेड ना लिखूं, उसको फॉर्मेट में लिखूं, तो मैं क्या लिख सकता हूं, under root R square plus X C का स्क्वायर, प्लस लगेगा बेटा यहाँ पे ना, प्लस है, सॉरी, प्लस एक्स सी का स्क्वायर, कंफर्म है, ठीक है सर। फिर क्या आ जाएगा, साइन आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा, ओमेगा टी आ जाएगा, और उसके बाद में यहाँ पे प्लस लगेगा, और फाई की जगह ये वैल्यू आपके पास यहाँ पे दे रखी है, क्या है ये, टेन इनवर्स। क्या लिख दूं, एक्स सी अपॉन आर भी लिख सकता हूँ, one upon omega C R भी लिख सकता हूँ। ये सारी चीज़ें तो इसको थोड़ा सा विस्तारित करके लिखा हुआ है, इतना ही लिखना सफिशिएंट हो जाता है, उचित हो जाता है। तो इसको मैं लिख सकता हूँ एक्स सी अपॉन आर, और ये मेरे पास वैल्यू आ जाती है ओमेगा टी के प्लस में। तो ये आपके पास प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण आ जाता है RC परिपथ के लिए। अच्छे से समझना है, याद करना है, बार बार लिख करके याद करना है। पढ़ करके आप फिजिक्स नहीं पढ़ेंगे, आप लिख लिख करके फिजिक्स को समझेंगे और याद करेंगे। दोनों टॉपिक्स में क्या अंतर आया था, एल आर परिपथ और RC परिपथ की मैं बात कर रहा हूं। तो यहाँ पे आपके पास R square plus X C का स्क्वायर आया है, उसमें आपके पास प्लस एक्स एल का स्क्वायर आया था, साइन ओमेगा टी सेम था, यहाँ पे प्लस आपने लगाया है, वहाँ पे माइनस लगाया था। कालांतर वापस वही टेन इनवर्स हो गया, एक्स सी अपॉन आर की जगह एक्स एल अपॉन आर था। तो ये इक्वेशन आपको अच्छे से समझनी है, किसी भी तरीके से इस टॉपिक से न्यूमेरिकल है वो पूछा जा सकता है। ओके, आगे चलें। अब अपन पहले ज्यावक्र बनाएंगे यानी साइन वेव बनाएंगे और उसके बाद फेजर आरेख बनाएंगे। बहुत अच्छे से आप लोगों को टॉपिक क्लियर हो जाएगा। मैं पुनः आप लोगों को याद दिला दूं, दोनों टॉपिक्स को आप लोगों को एक ही दिन में और एक साथ पढ़ना है और एक साथ दोनों के नोट्स लिखने हैं। और दोनों के नोट्स लिखने के बाद फिर दोनों में तुलना करनी है। जब तक आप दोनों टॉपिक्स में अंतर नहीं समझेंगे तो आपको कन्फ्यूजन हमेशा रहेगा। चलिए स्क्रीन को पॉज करके नोट्स लिख लें। चलिए अब अपन बात करते हैं RC परिपथ के लिए। पहले ज्यावक्र पढ़ेंगे और उसके बाद फेजर आरेख पढ़ेंगे। क्या कहता है, आपने सबसे पहले किसका इक्वेशन लिया था बेटा? सर हमने सबसे पहले वोल्टेज का ग्राफ बनाया था। तो आप इसको मध्य लाइन के ऊपर ड्रॉ कर लीजिए। ये मेरे पास एक्स एक्स की लाइन आ जाएगी। एक्स एक्स की लाइन के ऊपर क्या प्रदर्शित करते हैं, सर टाइम लिख सकते हैं या फिर एक्स एक्स की लाइन के ऊपर अपन ओमेगा टी ले सकते हैं, ठीक है। ये आपका मूल बिंदु है, ये ऊपर की तरफ वोल्टेज, ये नेगेटिव वोल्टेज, इसको आप V कह दें और बाद में अपन इसको किसके कह देंगे, I से कहेंगे। तो पहले आप V का ग्राफ बना लें। इक्वेशन क्या था V का, V बराबर V naught sine omega T. Sine का ग्राफ क्या आता है, बिल्कुल प्लेन, बहुत अच्छी तरह से पढ़ रखा अपन ने। ये V का ग्राफ आ गया, ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू हो गई, यानी इसकी शिखर वैल्यू हो गई, इसको अपन V नॉट कह देंगे। दिक्कत इसमें बिल्कुल भी नहीं है सर। चलिए बेटा आगे चलते हैं। अब अपन लिखते हैं I का इक्वेशन। तो I का इक्वेशन क्या था, I बराबर आई नॉट की वैल्यू कुछ ना कुछ थी, फिर था सर साइन, यहाँ था ओमेगा टी और प्लस में फाई था, फाई की वैल्यू भी कुछ ना कुछ होगी। तो ओमेगा टी में जब टी का मान ज़ीरो रखूंगा तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा, प्लस इसमें अपन कुछ ना कुछ कलांतर है वो भी प्लस करेंगे, ठीक है। तो अपन जानते हैं कि सर ओमेगा टी ज़ीरो हो गया, कुछ कालांतर जुड़ेगा तो यहाँ पे वैल्यू है वो ज़ीरो डिग्री से ज़्यादा हो जाएगी। और साइन थीटा में अपन बहुत अच्छे से जानते हैं कि साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो होती है, उसके बाद में जैसे जैसे एंगल 90 डिग्री तक बढ़ता है तो वैसे वैसे साइन थीटा की वैल्यू भी बढ़ती जाती है। और अपन ने देखा है कि फाई की वैल्यू है 90 तो नहीं है, 90 से कुछ कम ही है। बात समझ में आ रही है मेरी? तो अगर 90 होती तो जैसे ही यहाँ पे टी का मान ज़ीरो रखते ये 90 होता और जो करंट है वो यहाँ से मैक्सिमम वैल्यू से शुरू हो जाता। लेकिन अब करंट का मान मैक्सिमम नहीं है, मैक्सिमम थोड़ी सी देर बाद में होगा, तो ग्राफ जो है वो यहाँ से थोड़ा बढ़ना शुरू करेगा। करंट का जो ग्राफ है वो यहाँ से थोड़ा बढ़ना शुरू करेगा, थोड़ी देर बाद में जाकर के ये मैक्सिमम वैल्यू पे जाएगा इस तरीके से, ठीक है। और मैक्सिमम वैल्यू के ऊपर जाने के बाद इसकी जब 90 डिग्री की वैल्यू आएगी उससे पहले ये 90 पे हो जाएगा, क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पे कुछ ना कुछ कालांतर है वो उसके साथ प्लस हो रहा है, एक्स्ट्रा प्लस हो रहा है। तो जब ये 90 पे पहुंचने से पहले ही जितनी इसकी वैल्यू है उतना जब ये कम रहेगा तो ये फाइव उसमें ऐड हो जाएगा और ये 90 पहुंच जाएगा। और साइन 90 की वैल्यू 1 होती है, यानी अब करंट है वो आई नोट के बराबर हो जाएगा, यानी मैक्सिमम हो जाएगा। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू मैक्सिमम हो जाती है। वापस जैसे जैसे आगे की तरफ ग्राफ जाएगा इसकी वैल्यू डिक्रीज होती जाएगी और ये ग्राफ कुछ इस तरीके से आएगा।
ठीक है, इस ग्राफ को आप लोगों को अच्छी तरीके से बना लेना चाहिए और उसके बाद इसकी वैल्यू इस तरीके से डिक्रीज होती है। तो ये आपके पास करंट का ग्राफ आता है। आप इन दोनों को प्रदर्शित करने के लिए ऐसे तीर का निशान लगा करके आप इक्वेशन लिख दें। ये है आपके पास I बराबर I naught sine omega t plus phi, और ये आपके पास जो इक्वेशन आ रही है ऊपर वाली, ये आपके पास इक्वेशन आ रही है V बराबर V naught sine omega t की वैल्यू। ठीक है बेटा, चलिए, तो ये आपके पास ज्या वक्र हो जाता है और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, यहाँ का जो डिफरेंस है वो किसके बराबर है, फाई के बराबर है। तो यहाँ पे अपन प्रदर्शित कर देते हैं। अब अपन बात करते हैं इसके फेजर आरेख की। यहाँ पे मैंने ये नहीं लिखा है कि V के साथ साथ ऊपर की तरफ ये I को प्रदर्शित करता है और नीचे की तरफ ये जो वैल्यू है वो माइनस वी और किसको, माइनस आई को प्रदर्शित करती है, माइनस आई को प्रदर्शित करती है। परीक्षा में आपको रेड पेन यूज़ नहीं करना है, आप अपने नोट्स में अच्छे से समझने के लिए रेड पेन यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम में आप पेंसिल का प्रयोग करेंगे तो बेहतर रहेगा। एक को आप कंटिन्यूअस लाइन बना दें और दूसरे को आप ऐसे डॉटेड लाइन बना दें तो दोनों में डिफरेंस हो जाएगा। ठीक है, अब अपन चलते हैं फेजर आरेख के ऊपर। चलिए फेजर आरेख बनाते हैं। आपको मैंने पिछले वीडियो में भी बताया, बताया था फेजर आरेख बनाने के लिए वृत्त बनाना आवश्यक नहीं है। तो कैसे बनाएंगे, देखिए ये आपके पास वाई एक्स की लाइन है, ठीक है, और नीचे तक ले लूँ इसको, बिल्कुल सर और नीचे तक ले लीजिए। ये वाई एक्स की लाइन है और इसके अंदर इस लाइन को मैं कह देता हूँ ये मेरे पास एक्स एक्स की लाइन है, ठीक है, ये एक्स एक्स की लाइन है। इस एक्स एक्स की लाइन के ऊपर यहाँ पे मेरे पास ये आई नॉट की वैल्यू है और ये मेरे पास वी नॉट आर की वैल्यू है और ये मेरे पास नीचे की तरफ वी नॉट सी की वैल्यू है, ये ज़ीरो है। तो प्रतिरोध के लिए वोल्टेज और धारा समान कला में, कैपेसिटर के लिए वोल्टेज और धारा में पाई बाई टू का अंतर, धारा है वो पाई बाई टू आगे है। अब दोनों का रिजल्ट जब अपन बनाएंगे तो अभी अपन लोगों ने इन दोनों का रिजल्टेंट वैल्यू बनाई थी इस तरह से, इन दोनों का लंब खींचा था यहाँ पर, यह आपने लंब खींचा था इस तरीके से, और ये आपके पास पिछले डायग्राम में बनाया था ना बेटा, वही चीज़ है।
ये इसके पास आपके पास वी ओ की वैल्यू आई थी। अब क्या होगा, ओमेगा कोणीय वेग से ये पूरा का पूरा आगे की तरफ जाएगा, ओमेगा कोणीय वेग से घूमेगा। तो टी समय बाद ये वैल्यू किसकी है, टी बराबर जीरो की है। ये वैल्यू किसकी है, टी बराबर जीरो की है। तो टी टाइम बाद ओमेगा कोणीय वेग से जब जाएगा तो ये इक्वेशन जो यहाँ पे प्रदर्शित हो रही है वो थोड़ा सा आगे घूम जाएगा और कितना एंगल बनाएगा यहाँ पर सर, ओमेगा टी एंगल बनाएगा। और जब ये ओमेगा कोणीय वेग से आगे जाएगा तो ये वाली जो लाइन है वो भी तो ओमेगा कोणीय वेग से आगे जाएगी, और ये आगे जाएगी तो ये इनका जो रिजल्टेंट है वो भी तो ओमेगा कोणीय वेग से आगे जाएगा। मेरी बात आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रही है, क्लियर है? चलिए, तो अब क्या होना है, अब इसका अपन डायग्राम बनाएंगे तो सर ये ओमेगा कोणीय वेग से जब आगे जाएगा तो इसको अपन यहाँ प्रदर्शित कर देते हैं। ये ले लीजिए, इसको कह दिया मैंने आई नॉट, इसको कह दिया मैंने वी नॉट आर, और इस एंगल को बना दिया मैंने ओमेगा टी। इसी तरीके से ये जो वी ओ सी है ये भी आगे जाएगा, ये वी ओ सी आगे चला जाएगा। कितना एंगल बनाएगा बेटा, ओमेगा टी एंगल बनाएगा। और अब इन दोनों का अपने को वापस एंगल परपेंडिकुलर डालना है, वी ओ आर का और वी ओ सी का, ये वी ओ सी, ठीक है। तो जब इन दोनों का आप परपेंडिकुलर डालेंगे तो कुछ इस तरीके का रिजल्ट यहाँ पे आएगा ये, और इन दोनों को जब आप मिलाएंगे तो ये आपके पास वैल्यू आ जाएगी वी ओ सी की, ठीक है। जब ये वी ओ सी की वैल्यू आ जाएगी तो अब आपके पास, ध्यान देना, अब आपके पास ये करंट की वैल्यू है, ये आपके पास वोल्टेज की वैल्यू है, और इन दोनों के बीच का जो एंगल है यहाँ, ये आपके पास कालांतर हो जाएगा। मेरी बात समझ में आ रही है? ये टी समय की बात है, टी टाइम की। ये प्रारंभिक टी बराबर जीरो की स्थिति है और ये टी टाइम की स्थिति है। तो ये जो वैल्यू है वो यहाँ से चल करके आगे चली जाती है, ये ओमेगा टी आगे, ये भी ओमेगा टी आगे। परिणामी वैल्यू जो है वो आपकी ओ से लेकर के इस टी पॉइंट तक की है, ये परिणामी वोल्टेज है। इसके बाद में ध्यान दें, ये आपके पास केवल वी ओ है, ये जो आपके पास है ये वी ओ सी की लाइन है, इन दोनों का रिजल्टेंट यहाँ पे आ जाता है। इसको आप यहाँ पे काट दीजिए, ये सिर्फ वी ओ की लाइन है, या आप इसको वी ओ आर सी भी लिख सकते हैं, यानी वोल्टता का शिखर मान, किसका किसका, रेजिस्टेंस और कैपेसिटर का, और इनके बीच में फाई एंगल हो जाएगा। तो इस डायग्राम को आप लोगों को बहुत अच्छे से समझना है, ठीक है। और इस तरीके से अपन फेजर आरेख ड्रॉ करते हैं।
इसके साथ ही आप लोगों का जो RC circuit है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अलग-अलग किताबों में जब आप इसको देखेंगे तो इसका जो तरीका है एक्सप्लेन करने का, ड्रॉ करने का, चित्र बनाने का, वो थोड़ा सा अलग हो जाता है। तो आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। दोबारा आप, अगर आपको थोड़ा कंफ्यूजन है तो आप प्लीज़ वीडियो को दोबारा देख लीजिए। यहाँ पे दिक्कत है तो आप एल आर परिपथ का जो वीडियो है उसको आप दोबारा पढ़ लीजिए। आप लोगों को दोनों टॉपिक अच्छे से एक दूसरे के साथ में पढ़ करके और इस टॉपिक को कंप्लीट करना है, ठीक है बेटा। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को हमारा आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप इसे लाइक ज़रूर करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अब इस टॉपिक से रिलेटेड एक एग्जाम्पल अपने बुक में दे रखा है, उस एग्जाम्पल को भी अपन कंप्लीट करते हैं ताकि ये टॉपिक अपना कंप्लीट हो सके। और अगला जो टॉपिक रहेगा उस टॉपिक में अपन रेजिस्टेंस भी जोड़ेंगे, कैपेसिटर भी जोड़ेंगे और एक प्रेरकत्व यानी कुंडली भी जोड़ेंगे, तो उसे अपन कहेंगे एल सी आर परिपथ। वो अपन अगले वीडियो में पढ़ेंगे। पहले अपन इस टॉपिक से जुड़ा हुआ जो इसका एग्जाम्पल है उसको भी सॉल्व कर लेते हैं। चलिए वीडियो की स्क्रीन को पॉज करें और आप नोट्स को अच्छे तरीके से लिख लें। उदाहरण नंबर सत्रह क्या कह रहा है देखिए, सौ माइक्रोफैरेड धारिता का एक संधारित्र है। तो C की वैल्यू मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ हंड्रेड माइक्रोफैरेड, ठीक है बेटा। चालीस ओम के प्रतिरोध से श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है। आर की वैल्यू लिख लेता हूं मैं चालीस ओम, ठीक है सर। श्रेणीक्रम संयोजन है वो एक सौ दस वोल्टेज के विभवांतर से, एक सौ दस वोल्टेज की बैटरी से, और उस बैटरी की जो फ्रीक्वेंसी है वो आपको चालीस हर्ट्ज दे रखी है, यानी प्रत्यावर्ती स्रोत है उससे जुड़ा हुआ है। परिपथ में अधिकतम धारा का मान ज्ञात कीजिए। परिपथ में अधिकतम धारा की वैल्यू आई नॉट की वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है। इसके साथ में आपसे इस प्रश्न में यह भी पूछ सकता है कि परिपथ में बहने वाली धारा का वर्ग माध्य मूल मान या परिपथ में प्रवाहित होने वाली धारा ज्ञात कीजिए। जब अधिकतम धारा कह देता है इसका मतलब तो आपको शिखर मान निकालना है, और यदि कह दे कि परिपथ में प्रवाहित होने वाली धारा का मान ज्ञात कीजिए, इसका मतलब है आपको उसका आरएमएस वैल्यू निकालना है। तो अपन इसके साथ में इसका आरएमएस वैल्यू है वो अपन अपनी तरफ से कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है बेटा। चलिए सर क्या कह रहा है देखते हैं। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि परिपथ में प्रवाहित होने वाला जो प्रत्यावर्ती वोल्टता स्रोत है उसका विभवांतर आपको दे रखा है। तो ये दिया गया मान इसका शिखर मान नहीं है, समझना इस बात को। यदि इक्वेशन दी होती V बराबर V नोट वाली, तब तो अपन V नोट की वैल्यू कहते, लेकिन ये परिपथ के लिए वोल्टेज है और वोल्टेज हमेशा आरएमएस वोल्टेज माना जाता है।
तो इसको अपन आर एम एस लिख देंगे यहाँ पर, ठीक है। बात करते हैं धारा की वैल्यू की। तो धारा की वैल्यू कैसे निकालें? सर ओम का नियम कहता है कि धारा का जो मान होता है वो विभवांतर बटा प्रतिरोध होता है, लेकिन इस परिपथ में तो कैपेसिटर और प्रतिरोध दोनों लगे हुए हैं। तो जब कैपेसिटर और प्रतिरोध दोनों लगे हुए हैं तो वहाँ पर प्रतिरोध काम नहीं आएगा, प्रतिबाधा काम आएगी, और इस प्रतिबाधा को अपन Z से लिखेंगे। ये जो वोल्टेज आपको आरएमएस वैल्यू दे रखी है, तो करंट भी कौन सा निकल करके आएगा? आरएमएस ही निकल करके आएगा, आरएमएस, आरएमएस वैल्यू आएगी। चलिए वीआरएमएस की वैल्यू कितनी दे रखी है सर? 110 दे रखी है। Z की वैल्यू निकाल लो बेटा। Z की वैल्यू कैसे निकालते हैं सर? इसमें निकालते हैं अपन R का स्क्वायर प्लस XC का स्क्वायर, और XC होता है वन अपॉन ओमेगा सी का स्क्वायर, ठीक है। और वन अपॉन ओमेगा सी क्या होता है, मैं दोबारा लिखता हूँ, आई आर एम एस की वैल्यू चाहिए मुझे, ये 110 हो गया, बट्टा लगाया, रूट लगाया, आर का मान 40 का स्क्वायर लिख देता हूँ मैं यहाँ पर, प्लस वन अपॉन ओमेगा का मान क्या होता है, टू पाई एफ, एफ कितना दे रखा है 40, ये तो ओमेगा हो गया, और फिर अपने को सी लगाना है, सी है 100, वो भी माइक्रो में, तो उसकी जगह 10 की पावर माइनस छः लगाना पड़ेगा। और इन सब के ऊपर क्या चल रहा है, इसका स्क्वायर चल रहा है। तो ये बात आपको बहुत अच्छे से फाइंड आउट करनी है। तो इन सब का जब कैलकुलेशन अपन करेंगे तो आपके पास जो आई आर एम एस की वैल्यू आएगी वो कुछ इस तरीके से हो जाएगी कि सर 110 तो ये हो गया, बढ़िया बेटा रूट लगा दीजिए, ठीक है सर, 40 का स्क्वायर हो गया, बढ़िया। इसका कैलकुलेशन कर लो, इसका कैलकुलेशन करो, टू रखो, पाई की जगह तीन पॉइंट एक चार रखो, चालीस रखो, सौ से गुणा करो, दस की पावर माइनस छः से गुणा करो, और फिर वो सारी जो संख्या आएगी उससे एक में भाग लगाओ। और एक में जब आप भाग लगाओगे तो मैंने जो मेरी कैलकुलेशन है वो रफ में सोल्व कर रखी है, तो मेरे पास इसका जो वैल्यू आएगा, सिर्फ इसका स्क्वायर नहीं, स्क्वायर तो अपन बाद में करेंगे, तो ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू आ जाती है मेरे पास 26.5 का स्क्वायर। अब क्या करेंगे, 40 का स्क्वायर करना है, 26.5 का स्क्वायर करना है, उन दोनों को प्लस करना है, उन दोनों का रूट निकालना है। कैलकुलेशन तो है, कैलकुलेशन तो है बेटा, अच्छी कैलकुलेशन है और करनी भी पड़ेगी निश्चित रूप से। तो इन दोनों का वर्ग करेंगे, जोड़ेंगे, रूट निकालेंगे, तो आपके पास इसकी जो वैल्यू है वो 48 हो जाएगी। 110 में आप 48 का भाग लगाओगे तो आपके पास वैल्यू आएगी 110 में 48 का भाग लगाएंगे तो 48 का भाग दो बार चला जाएगा, डिफरेंस आ जाएगा, फिर उसमें दो बार चला जाएगा, फिर नौ बार चला जाएगा, तो ये इतना एम्पियर आ जाएगा। तो ये इसका आरएमएस वैल्यू है। लेकिन क्वेश्चन में आपसे पूछ क्या रहा है, इसका शिखर मान पूछ रहा है, तो आई नोट की वैल्यू पूछ रही है। और आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि जो आरएमएस वैल्यू होती है उसको जब अपन रूट टू से मल्टीप्लाई करते हैं तब अपने पास शिखर मान आता है। तो ये दो पॉइंट दो नौ और रूट दो का मान एक पॉइंट चार एक चार, दोनों को अपने को मल्टीप्लाई कर देना है, इनको गुणा करना है। वो आप लोगों का होमवर्क है। जो भी आंसर आएगा वो अपने पास एम्पियर में प्रत्यावर्ती धारा का अधिकतम मान, शिखर मान आ जाता है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए इसी तरीके से अब तक अपन ने अपने इस चैनल के ऊपर ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स का पहले चैप्टर से हर एक बिंदु के जो टॉपिक हैं वो तैयार कर चुके हैं और बाकी बचे हुए जो सिलेबस है उसके भी हर एक बिंदु को बहुत अच्छे से अपन आगे क्लियर करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे इस चैनल के लिंक को अपने सभी मित्रों के साथ शेयर करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.